हेलो दोस्तों, आपका अपना चैनल Abhistudy95 में स्वागत है। दोस्तों, आज के टॉपिक में लेकर आया हूँ भौतिक राशियाँ और उनके SI मात्रक, जो सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। मैं आपको इस वीडियो में सभी भौतिक राशियाँ और उनके SI मात्रकों को बताऊंगा। आप पूरा वीडियो देख लीजिएगा, इससे अलग कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। सभी भौतिक राशियाँ और SIUnit को इस वीडियो में बताया हूँ, तो आप पूरा वीडियो देखिएगा। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से कर लीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो आइए देखते हैं। पहला है समय। समय का मात्रक सेकंड होता है। आपको एक एक पॉइंट देखते चलना है। द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम होता है। और दोस्तों, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का मात्रक मीटर होता है। तो इन तीनों पॉइंट को ध्यान दीजिएगा। समय का मात्रक सेकंड, द्रव्यमान का किलोग्राम, लंबाई का मीटर। नेक्स्ट है कार्य का मात्रक जूल होता है। दोस्तों, ऊर्जा का भी मात्रक जूल होता है। आपको एक स्टोरी बता रहा हूँ। देखिए, अगर आप कोई कार्य करते हैं तो आपके अंदर से ऊर्जा की हानि होती है और आपको ऊर्जा की हानि को पूरा करने के लिए काजू खाना पड़ेगा। तो काजू से याद रखिएगा, का से कार्य और जू से जूल। नेक्स्ट है कोण। दोस्तों, कोण का मात्रक रेडियन होता है। ठोस कोण का मात्रक स्टेरेडियन होता है। तापमान का मात्रक केल्विन होता है। तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट देखिए ज्योति तीव्रता, इसका मात्रक कैंडेला होता है। ज्योति तीव्रता यह जब कोई लाइट सोर्स एक सेकेंड में पार्टिकुलर डायरेक्शन में जितनी लाइट को प्रोड्यूस करती है उसे हम ज्योति तीव्रता कहते हैं। इसका यूनिट कैंडेला होता है, तो इसे ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है ज्योति फ्लक्स। दोस्तों, ज्योति फ्लक्स क्या होता है? जब कोई प्रकाश स्रोत एक सेकेंड में जितनी लाइट प्रोड्यूस करता है वह उसकी ज्योति फ्लक्स कहलाता है। ज्योति फ्लक्स का यूनिट ल्यूमेन होता है।
नेक्स्ट है विद्युत धारा। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो आप ज्योति तीव्रता, ज्योति फ्लक्स और विद्युत धारा के यूनिट को नहीं भूलिएगा, इंपॉर्टेंट है, exam में आता है। नेक्स्ट है बल। बल का मात्रक न्यूटन होता है। एक नोट पॉइंट बता रहा हूँ, सीजीएस पद्धति में बल की यूनिट डाइन होती है, इस पॉइंट को नोट करिएगा, इंपॉर्टेंट है। दाब का मात्रक पास्कल होता है। नेक्स्ट है शक्ति। दोस्तों पावर का यूनिट होता है वाट। देखिए वन एच पी बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। नेक्स्ट है क्षेत्रफल। क्षेत्रफल का मात्रक वर्ग मीटर होता है, आयतन का मात्रक घन मीटर होता है और दोस्तों चाल का मात्रक मीटर प्रति सेकेंड होता है। तो ध्यान दीजिएगा, चाल और वेग दोनों का मात्रक मीटर प्रति सेकेंड होता है। एक नोट पॉइंट है, चाल अदिश राशि है और वेग सदिश राशि है। इन दोनों पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, दोनों का मात्रक एक समान होता है, मीटर प्रति सेकेंड चाल और वेग का मात्रक होता है। नेक्स्ट है कोणीय वेग। कोणीय वेग का मात्रक रेडियन प्रति सेकेंड, आवेग का मात्रक न्यूटन सेकेंड होता है, संवेग का मात्रक किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड होता है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आवेग का फार्मूला होता है बल गुणे समय, तो बल का मात्रक न्यूटन और समय का मात्रक सेकेंड, तो आवेग का यूनिट हो जाएगा न्यूटन सेकेंड। नेक्स्ट है आवेश का मात्रक कूलाम होता है, आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज होता है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है डेसिबल में, नोट पॉइंट है, ध्वनि की तीव्रता को डेसिबल में मापते हैं। नेक्स्ट है तरंगदैर्ध्य। तरंगदैर्ध्य का मात्रक यूनिट एंगस्ट्राम होता है। प्रेरक का मात्रक हेनरी होता है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, प्रेरक का मात्रक हेनरी होता है। नेक्स्ट है दृढ़ता गुणांक। दोस्तों दृढ़ता गुणांक का जो यूनिट होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, जैसा कि आपको दिख रहा है। नेक्स्ट है ओजोन लेयर की मोटाई किस यूनिट में मापी जाती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है exam के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसे ध्यान दीजिएगा, डॉप्सन में मापी जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों उष्मा। दोस्तों ध्यान दीजिए, उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है, इसकी यूनिट होती है joule comma kilo joule comma calorie और किलो कैलोरी में मेजरमेंट की जाती है। तो उष्मा एक प्रकार की ऊर्जा है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है त्वरण, दोस्तों त्वरण क्या होता है? वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। इसकी यूनिट होती है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा, घनत्व की यूनिट होती है किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। जैसा कि आपको दिख रहा है, सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं। प्रतिरोध वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। रेजिस्टेंस का यूनिट ओम होता है। दोस्तों ध्यान दीजिए, रेजिस्टेंस का यूनिट ओम होता है। इस पॉइंट को आप नोट करिए, exam के लिए महत्वपूर्ण है। सभी यूनिट exam में पूछे गए हैं, तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट है विशिष्ट प्रतिरोध। दोस्तों विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ओम मीटर होता है। श्यानता की इकाई पॉइज में मेजरमेंट की जाती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है लेंस की क्षमता। दोस्तों लेंस की शक्ति या क्षमता डायोप्टर में मापी जाती है। दोस्तों आज के वीडियो में आप देखिए भौतिक राशियाँ और उनके SI मात्रक को, जो कि exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इससे लगातार क्वेश्चंस बनते हैं। उम्मीद करता हूं आपको सभी पॉइंट याद हो गए होंगे, सभी यूनिट याद हो गए होंगे। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, ताकि इसी तरह की वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।